आज मैं आप लोग के साथ अपनी दिवाली का छोटा सा व्लॉग शेयर करने जा रही हूँ तो मैंने किस तरीके से दिवाली सेलिब्रेट की और आप लोग के दिवाली कैसी रही ज़रूर बताईएगा कॉमेंट सेक्शन में तो अभी है सुबह के ग्यारा बजे का समय और आप देख सकते हैं कि घर की पूजा हो चुकी है मेरा मंदिर और काहना जी नहादो के इदम तयार होके बैठ गए हैं और उसके बाद मैं लेके आ गई हूँ समान सब जाके पूजा का तो आप देख सकते हैं फूल, मिठाइए, दीए, पानी में डाल दीए हैं भीगने के लिए और ये कुछ मिठाइए यां घर के लिए लेके आए हैं बचों के लिए और आज के दिन बनती है सूरन की सबजी तो मैंने यह आपे बॉil करने के लिए चड़ा दिया है सूरन को अब मैं बनाओंगी इसकी बहुत ज़्यादा चेकपटी मसालेदार सबजी तो आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे सूरन की सबजी बना रही हूँ और यह तो पहर का टाइम है लगबग 12 बजे के आसपास और मुंबई में ना इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है पता नहीं क्यों नवंबर का लगबग अब दिवाली आ गई है फिर भी इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है तो मैं यहाँ पे फटा फट से सूरन की सबजी बना ले रही हूँ और क्या है ना टिटेल वीडियो सूरन की सबजी का मेरे चैनल पे आप लोग को मिल जाएगा क्योंकि यह सबजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है गाइस बहुत ही ज़्यादा चटपटी और मैं फटा फट से अपना काम निपटा रही हूँ दोपहर में क्योंकि दिवाली के दिन इतना ज़्यादा काम होता है ना कि बिल्कुल आराम करने का समय नहीं मिलता है और अगर आप फिर भी आराम करने के लिए चले भी जाओगे ना थोड़ा टाइम निकालके तो दिमाग में बस कामों की लाइन लगी रहती है कि अभी ये भी करना बाकी है वो भी करना बाकी है तो ये देखें मेरी स्वाधिस्ट सिंसूरन की सबजी बन के तयार है और अब मैं बना रही हूँ बच्चों की फेवरेट आलू, सौरी पनीर और मटर की सबजी क्योंकि उन लोग की डिमांड पे कुछ स्पेशल होना चाहिए उनके लिए भी तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ मटर करीं की सबजी जो बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही जाधा टेस्टी बनती है तीन चार चम्मस सरसो का तेल लिया है मैंने जीरा डाला है तड़के के लिए और तीन प्यास को बारीक कट करके आपको एड़ कर देना है और उसके बार टमाटर अधरक लसन का पेस्ट एड़ कर देंगे सब को अच्छे से भून लेना है मसालों को भूनने के लिए करीबन साथ से आठ मिनट लगेंगे आराम से और अब यहां पे मैं रेगुलर मसाले एड़ कर रही हूं नमा, खल्दी पॉर्डर, धनिया पॉर्डर, जीरा पॉर्डर, लाल मिर्श पॉर्डर और गरम मसाला इसकी भी डिटेल्ड रेसेपी मैंने अपने चैनल पे शेयर की हुई है तो आप लोग जरूर से जाके चेक कीजिए बहुत जादा डिलिशिस सबजी बन के तयार होगी मटर पनीर की और अब इस मसाले को 7-8 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद हमें क्या करना है क्रीमी टेक्शर देने के लिए यहाँ पर मैं जो हमारे घर में दूद रहता है उसके उपर मलाई जम जाती है मैं वो क्रीम का यूज कर रही हूँ क्योंकि मैं फुल फैट मिल्क लेती हूँ तो उसलिए मलाई अच्छी खासी बैट जाती है दूद के उपर और मैंने फ्रेश क्रीमी आपे एड़ कर दिया है अब इसको ढखके वापस से छोड़ेंगे दो से ती मिनट के लिए और आप देखेंगे की मसाले का टेक्शर कितना अच्छा आ गया है यह देखें जब इस टेक्शर में मसाला आ जाए ना हमारा मसाला एकदम रेड़ी है अब हम इसमें मटर एड़ करेंगे मिक्स करेंगे और उसके बाद पानी एड़ करेंगे तो जैसी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी एड़ कर दीजए और पानी में बॉयल आते ही हमें पनीर एड़ कर देना है ये सबजी बनानी बहुत ही आसान है और अपकोर्स त्योहार होते हैं तो बच्छों की फेवरिट तो बननी जरूरी ही है यहाँ पे मैंने पनीर एड़ कर दिया है और कुछ पनीर के पिसस को ना हाथों से इस तरीके से क्रश करके डाल दीजे तो ना ग्रेवी में बहुत ही जादा अच्छा टेस्ट आता है ये देखिए इस तरीके से अब हमें यहाँ पर एड़ करना है एक चमच कसूरी मेथी और थोड़ा सा आधा चमच पनीर मसाला और अ क्या है ना शाम को आराम से फिर हम पूजा और बाकी की तयारियां कर सकेंगे खाना बनाने का बिल्कुल भी मतलब टेंशन नहीं रह गई है अब शाम के लिए और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक साइड में खीर भी बनने के लिए रख दिया है क्योंकि खी है कि खीर तो बननी ही है और उसके बाद में थोड़ा सा कीचन का काम समेट लोगी और मिलती हूं आप से बाद में और उसके बाद मैंने सारे दिये को पानी में से निकाल के सूखने के लिए रख दिया क्योंकि यहाँ पे गर्मी बहुत जादा है और आजना धूब भी फ्री होके रख लेते हैं ना तो अच्छा रहता है यह देखिए और अब शाम का समय आ गया है और आप देख सकते हैं कि मेरी रंगोली बनके तयार है दिया बत्ती लाइटिंग हर जगे लग चुकी है और ना बहुत सारी चीजे हुई जो कि मुझे शूट करने का बिल्कु लोग देख सकते हैं कि कुछ फोटोस हैं मेरे हाँ पे और इस तरीके से मैंने दिवाली सेलिब्रेट की और पूजा और फोटोस वगरा सब हो जाने के बाद अपकॉस शगुन के लिए मैंने छुड़ाई फुल जड़ी और पूरी फैमिली ने हम लोग उने टैर्स पे जाक कर दो